असम के मुख्यमंत्री हीमंत बिश्वा सर्मा ने गुर्वार को भाच्पा की तारीफ करते हुए कॉंग्रेस पार्टी की तीखी आलोचना की बार पेटा जीले के चक चका में पार्टी कार्यले के उठगाटन के मौके पर कॉंग्रेस से बीजेपी नेता बने एमंत बिश्वा सर्मा ने दावा किया कि देश की सबसे पुरानी पार्टी का एजिंडा गांधी परिवार की डाइनिंग टेबल पर सेट होता है उन्होंने कहा बीजेपी एक लोकतांत्रिक पार्टी है जिसे उसके कार्यो करताओं ने बनाया है लेकिन अगर आप कॉंगरेस या दूसरी पार्टीयों की बात करे तो ये कार्यो करताओं ने नहीं बनाई है वो सिर्फ अपने नेताओं और परिवार के आसपा स्केंद्रित है उनके निर्णे परिवार की डाइनिंग टेबल पर लिये जाते हैं और कार्यकरताओं को सिर्फ फोलो करने होते हैं परिवार की जरूरतों के हिसाब से पार्टी के विचारधारा और अजेंडा बदल दिये जाते हैं सीएम सर्मा ने अपने व्यक्तिगत अनुभव को याद करते हुए ओडिसा में बीजेपी कार्यकारणी की बैटक का किस्ता सुनाते हुए कहा अरुन जेटली, सुश्मा स्वराज और धर्मेंद्र प्रधान जिसे टॉप के बीजेपी ने ताउ से बड़ी सहचता से मिल पाए पीएम मोदी ने इस बैठक में सभी के साथ बैटकर खाना खाया हमें बताया गया कि बीजेपी में इसी तरह से काम किया जाता है कॉंगर्स पर हमला करते होएं उन्होंने कहा जबकि सोनिया गांधी के साथ एक टेबल पर या राहूल गांधी के बगल वाली खुरूसी पर वैटना और कलपनिया है कॉंगर्स में सोनिया गांधी के सामने तो ये कहते हुए भी दर लगता था कि देश पहले है और गांधी परिवार बाद में लेकिन मोदी जी खुद कहते हैं कि देश पहले है पार्टी बाद में और परिवार सबसे बाद में ये बीजेपी के संगतनात्मक आधार को धरशाता है सीम सर्मा ने आगे कहा अमिच शाह जैसे वरिष्ट नेता भी किसी होतल के बजाए पार्टी कार्यकरता के घर पर खाना खाने में खुशी महसूस करते हैं उन्होंने पत्रकार से बातचीत करते हुए विश्वास चताया कि इस बार के लोकसभा चुनाओं में बीजेपी के नेतरुत्व में इंडिये 400 सीटों से भी ज्यादा जीतेगी और कॉंग्रेस रीजनल पार्टी बन कर रह जाएगी उन्होंने कहा इस चुनाओं के बात कॉंग्रेस का राश्ट्रिय पार्टी का प्रभाव कम हो जाएगा वो अपनी नाकावी कैसे चिपाएगे कोई राश्ट्रिय नेतरुत्व नहीं बचेगा और ये रीजनल पार्टी बन कर रह जाएगी